दिन निकलते ही चिकित्सक का अपहरण, घटना सी सी टी वी में हुई कैद। सुबह नमाज के लिए जा रहे थे बाप बेटे, अपहरण के लिए दो कारों का इस्तेमाल किया गया। पुलिस हरकत में आई। जनपद बिजनौर के स्योहारा में दिन निकलते ही घर के सामने से ही चिकित्सक का अपहरण कर लिया गया। सारी घटना सी सी टी वी में कैद हो गई है। अपहरणकर्ता दो गाड़ियों से आए थे। चिकित्सक के पिता ने स्योहारा थाने में बेटे के अपहरण की सूचना दी है। पुलिस हरकत में आई और अपहरणकर्ताओं की तलाश में जुट गई है। मामला स्योहारा थाना क्षेत्र के मुरादाबाद धामपुर रोड का है, जहां पर डॉक्टर फारुक कादरी का घर और अस्पताल है। आज सुबह सवेरे डॉक्टर फारुक कादरी और उनका बेटा डॉक्टर सुहैल कादरी नमाज पढ़ने के लिए घर से निकले थे। जैसे ही डॉक्टर सुहैल ने सड़क पार की तो वहां पहले से ही मौजूद एक शख्स ने सुहैल कादरी को नीचे गिरा दिया। तभी वहां दो कारें आगे पीछे आईं और उनमें से कुछ लोगों ने निकलकर डॉक्टर सुहैल कादरी को जबरदस्ती गाड़ी में डाल दिया। इस दौरान डॉक्टर सुहैल कादरी ने शोर मचाया तो आगे जा रहे डॉक्टर फारुक कादरी ने दौड़कर अपहरणकर्ताओं से बेटे को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। अपहरणकर्ता डॉक्टर सुहैल कादरी को गाड़ी में डालकर फरार हो गए। पूरी घटना क्लिनिक पर लगे सी सी टी वी में कैद हो गई। फारुक कादरी ने घटना की सूचना डायल एक सौ बारह तथा स्थानीय पुलिस को दी। मौके पर पहुंची एक सौ बारह की पुलिस टीम ने अपहरणकर्ताओं के जाने की दिशा में गाड़ी दौड़ाई, लेकिन सफलता नहीं मिली। डॉक्टर फारुक कादरी ने डॉक्टर सुहैल कादरी के अपहरण की तहरीर थाने में लेकर कार्यवाही की मांग की है। पुलिस को दी तहरीर में डॉक्टर फारुक कादरी ने बताया कि उपरोक्त अपहरणकर्ताओं को पहचान हो गई, जिसमें परवेज, जुनैद, उवैस, जैद, जुबैर पुत्रगण इलियास थाना किरतपुर क्षेत्र के रहने वाले हैं और उनके पुत्र सुहैल के साले है। बताया जा रहा है कि डॉक्टर सुहैल कादरी का अपने ससुराल से विवाद चल रहा है, जिसके चलते डॉक्टर सुहैल कादरी का अपहरण किया गया है। थानाध्यक्ष आशीष तोमर ने बताया कि चिकित्सक का मामला तीन तलाक को लेकर ससुराल से चल रहा है। चिकित्सक को ससुराल वाले ही अपने साथ ले गए हैं। पुलिस टीम को भेजा गया है। जल्द ही चिकित्सक एवं आरोपियों को पुलिस ले आएगी।
क्या नाम है सर आपका?
डॉक्टर मोहम्मद फारूक कादरी।
जो आज सुबह जो घटना है घटी है किडनैपिंग, क्या मामला है पूरा?
ये मामला हम नमाज के लिए जा रहे थे सुबह को करीब सवा पाँच बजे।
अच्छा, कौन कौन जा रहे थे?
मैं मैं था और मेरा बेटा डॉक्टर सुहेल कादरी, और जैसे मैं आगे आगे था और बेटा पीछे था, मैं आगे थोड़ा निकल गया तो बेटे को पीछे से मैंने सड़क क्रॉस कर दी थी और वो सड़क क्रॉस करने के बाद उसे पकड़ लिया।
जी। हम्म।
तीन दो गाड़ी इधर से आई और उन्होंने पकड़ गए और उसको गाड़ी में इतना मैं उसमें बच्चे ने शोर मचाया बचाओ बचाओ, तो मैं एकदम पीछे भाग कर आया तो मैं गाड़ी तक पहुंच गया, लेकिन इतना गाड़ी में वो उसे डाल चुके थे जब तक।
कितनी गाड़ियां थी?
तीन गाड़ी थी।
तीन गाड़ियां थी। कौन कौन सी गाड़ी?
हाँ, एक तो डिज़ायर थी जिसमें उसको ले गए वो, और एक वैगन are थी उसके साथ की, और एक और आगे खड़ी थी।
हम्म, अच्छा, कितने लोग होंगे लगभग?
पंद्रह बीस तो होंगी कम से कम, दस पंद्रह होंगी।
अच्छा, तो पुलिस को सूचना दी आपने?
पुलिस को सूचना दे दी हमने। पहले तो उस उसे एक सौ बारह नंबर गाड़ी पुलिस को गया, फिर हम थाने में भी चले गए।